स्वागत है फ्रेंड्स आप सभी का मेरे YouTube channel easy English class में। देखिए इस वीडियो के अंदर सिर्फ सिंपल पास्ट, जो सिंपल पास्ट Continuous Tense है उसके बारे में बताऊंगा। वीडियो को लास्ट तक देखिए। नहीं, पास्ट Continuous Tense के बारे में इस वीडियो के अंदर मैं बताऊंगा कि इस जिसकी पहचान होती है, यानी हिंदी वाक्य के अंत में रहा था, रही थी, रहे थे आदि शब्द आते हैं। जो पास्ट Continuous Tense की पहचान है कि हिंदी वाक्य के अंत में रहा था, रही थी, रहे थे आदि शब्द आते हैं। और यहाँ पर एक चीज़ और देखना कि सिंगुलर सब्जेक्ट होता है उसके साथ में वाज का प्रयोग किया जाता है और प्लूरल सब्जेक्ट के साथ में वेयर का प्रयोग किया जाता है, यानी डब्ल्यू ई आर ई जो वेयर लिखा होता है ये। और चाहे उसके बाद में यानी सिर्फ सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ वाज और प्लूरल के साथ वेयर का प्रयोग करना है, ठीक है। और यहाँ पर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी का प्रयोग करना है। दोनों प्रकार के कर्ताओं के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी का प्रयोग किया जाएगा। ठीक, आगे देखना आप शुरू करिए। देखिए वह स्कूल जा रहा था, ठीक, तो हमने बताया कि हिंदी वाक्य के अंत में रहा था, रही थी, रहे थे आदि शब्द आते हैं। वह स्कूल जा रहा था तो he was going to school. देखिए ये सब्जेक्ट हमारा फर्स्ट है, सिंगुलर सब्जेक्ट है, इसलिए वाज का प्रयोग किया गया है। ठीक, आगे देखिए वह स्कूल नहीं जा रहा था। अब यहाँ पर देखिए वह स्कूल नहीं जा रहा था तो he was not going to school हो गया। वह स्कूल क्यों नहीं जा रहा, क्यों नहीं जा रही थी। अब देखिए ये प्रश्नवाचक शब्द जो क्यों है ये वाक्य के बीच में आया है, और जब हिंदी वाक्य के बीच में कोई प्रश्नवाचक शब्द आ जाता है तो वह सेकेंड टाइप इंट्रोगेटिव सेंटेंस कहलाता है और उसकी अंग्रेजी सबसे पहले लिखी जाती है। यानी वाई, क्यों, क्यों, why means क्यों होता है, तो why was she not going to school, वह स्कूल क्यों नहीं जा रही थी। ठीक, लास्ट में क्वेश्चन मार्क निशान हो जाएगा। आगे देखिए यहाँ पर वह खाना क्यों खा रहा, सॉरी हाँ यहाँ पर वह खाना क्यों नहीं खा रहा था, तो देखिए यहाँ पर भी प्रश्नवाचक शब्द वाक्य के बीच में आया है, इस सेकेंड टाइप इंट्रोगेटिव हो गया, इसकी अंग्रेजी पहले लिखिए। Why was he not eating food, वह खाना क्यों नहीं खा रहा था। और दोनों प्रकार के कर्ताओं के साथ में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी का प्रयोग करना है। बस सिर्फ यहाँ पर यह देखना है कि सिंगुलर सब्जेक्ट होगा तो वाज, प्लूरल होगा तो वेयर का प्रयोग किया जाएगा। जैसे कि यह सिंगुलर है तो इसलिए वाज का प्रयोग किया गया है। आगे देखिए तुम कल कहाँ जा रहे थे, ठीक, तुम कल कहाँ जा रहे थे। अब देखिए ये वाक्य के बीच में प्रश्नवाचक शब्द आया है, इसका, इसकी अंग्रेजी पहले बनेगी। वेयर, वेयर मीन्स कहाँ, where were you going yesterday, where were you going yesterday, आप कल कहाँ जा रहे थे। ये प्लूरल नंबर का सब्जेक्ट है you, I we you they, ये प्लूरल नंबर के सब्जेक्ट माने जाते हैं, इसलिए इसके साथ में वर का प्रयोग किया जाता है पास्ट Continuous Tense में।
आगे देखिए, क्या वह अपनी किताब पढ़ रहा था? तो अब देखिए ये क्या शब्द वाक्य के प्रारंभ में आ गया है, इसलिए इसकी अंग्रेजी नहीं बनेगी, या और ये फर्स्ट टाइप इंट्रोगेटिव सेंटेंस होता है। देखिए अब शुरुआत करिए हेल्पिंग वर्ब से। Was he reading his book, क्या वह अपनी किताब पढ़ रहा था? Was he reading his book. और हाँ, यहाँ पर देखिए एक चीज़ और देख लीजिए, अगर यहाँ पर लिख दिया था क्या वह अपनी किताब पढ़ रही थी, तो यहाँ पर हो जा, हो जाता वाज she. यहाँ पर ही के स्थान पर शी का प्रयोग किया जाए जाता और बाकी सब पूरा सब्जेक्ट, हाँ यहाँ, यहाँ पर हिज के स्थान पर हर लिखा जाता, बाकी सब उसी तरीके से लिखा जाता, ठीक। यानी was she reading her book, क्योंकि हिज ही के साथ अपना के लिए हिज का प्रयोग किया जाता है, शी के साथ अपना के लिए हर का प्रयोग किया जाता है। और अगर कहीं यहाँ पर लिखा जाता है कि they, T H E Y they, तब यहाँ पर वेयर का प्रयोग हो जाता है, ठीक। और यहाँ पर देयर का, were they reading their book. तो चलिए ठीक है, अगर एग्जाम्पल आ रहा है तो आगे बता देंगे, प्रैक्टिस करते रहिए, इसी तरीके से समझते रहिए। क्या चालक कार नहीं चला रहा था? अब देखिए क्या शब्द वाक्य के प्रारंभ में आया है, इसलिए ये फर्स्ट टाइप इंट्रोगेटिव सेंटेंस है, ठीक है। इस क्या की अंग्रेजी नहीं बनेगी। हेल्पिंग वर्ब से शुरुआत करिए, was the driver not driving the car, ठीक। वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी ज़रूर रहेगा, ये हो गया। आगे देखिए, वह खाना क्यों नहीं खा रहा था? देखिए ये प्रश्नवाचक शब्द वाक्य के बीच में आया तो इसकी अंग्रेजी पहले बनेगी क्योंकि ये सेकंड टाइप हो गया। तो why was he not eating food. आगे देखिए, तुम वहाँ क्यों जा रहे थे? तुम वहाँ क्यों जा रहे थे? यहाँ पर भी प्रश्नवाचक शब्द वाक्य के बीच में आ गया है, तो ये इसको पहले लिखिए, इसकी अंग्रेजी पहले बनाइए। Why were you going there, तुम वहाँ क्यों जा रहे थे? Why were you going there. अब देखिए यहाँ पर वाज नहीं लिखा गया, वेयर आया है, वर जो लिखा गया ये प्लूरल नंबर का सब्जेक्ट है, ठीक। देखिए ये I, I we you they, T H E Y they, ये प्लूरल नंबर के कर्ता माने जाते हैं, ठीक है, इसलिए इनके साथ में वेयर का प्रयोग किया जाता है। लेकिन आई, यहाँ पर एक एक्सेप्शन आपको मिलेगा, आई के साथ वॉज का प्रयोग किया जाता है, आई के साथ वर का प्रयोग नहीं किया जाता है, ठीक, पास्ट Continuous Tense में। और अगर प्रेजेंट Continuous Tense होता तो आई के साथ एम का प्रयोग किया जाता है, ठीक। ये पास्ट कॉन्टिन्यूस आई के साथ वाज ही लिखा जाएगा, इस, इसके साथ वर का प्रयोग नहीं किया जाएगा, एक एक्सेप्शन। हालांकि ये प्लूरल नंबर कर्ता माना जाता है, बहुवचन कर्ता होता है, ठीक है, लेकिन प्लूरल नंबर सब्जेक्ट होने के बावजूद आई के साथ वेर का प्रयोग नहीं होता है पास्ट Continuous Tense में। आगे देखिए, क्या वह गाने गा रहा था? वह, अब देखिए यहाँ पर प्रश्नवाचक शब्द वाक्य के प्रारंभ में आया है, इसलिए इसकी अंग्रेजी नहीं लिखी जाएगी, यानी क्या की अंग्रेजी व्हाट नहीं लिखना है। तो लिखिए was he singing a song, क्या वह गाने गा रहा था। अच्छा, अगर यहाँ पर लिख दिया जाता क्या वह गाने गा रही थी, तो was she singing a song हो जाता, ठीक। यहाँ पर ही के स्थान पर शी का प्रयोग कर दिया जाता।
अगर किसी का, किसी लड़के का नाम अगर होता तब वह ही के स्थान पर उसका नाम लिख दिया जाता, बाकी सब सेम उसी तरीके से रहता, ठीक। नहीं हो, नहीं ही के स्थान जो वह लिखा है इसके जगह पर किसी लड़के का नाम या किसी लड़की का नाम अगर नाम लिख दिया जाता तब ही के स्थान पर उसका नाम लिखा जाता, बाकी पूरा सेंटेंस सेम उसी तरीके से लिखा जाएगा। प्रैक्टिस कायदे से करना आप लोग। आगे देखिए, वह कहाँ रह रहा था, ठीक है, वह कहाँ रह रहा था। अब देखिए कहाँ जो शब्द आया ये प्रश्नवाचक शब्द है, इससे एक सवाल पैदा हो रहा है, यानी कोई किसी से पूछ रहा है। तो ये अब देखिए कहाँ की अंग्रेजी पहले लिखिए, ये सेकंड टाइप इंट्रोगेटिव सेंटेंस है, तो लिखिए वेयर वाज ही लिविंग, यानी वह कहाँ रह रहा था, वेयर वाज ही लिविंग, ये सिंगुलर नंबर का सब्जेक्ट है इसलिए वाज का प्रयोग किया गया है। और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी लिखी जाएगी, चाहे सिंगुलर सब्जेक्ट हो या प्लूरल सब्जेक्ट हो, दोनों प्रकार के कर्ताओं के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी का प्रयोग किया जाएगा, ठीक है। वाज या वेयर का प्रयोग सिर्फ वहां पर देखना कि सब्जेक्ट हमारा सिंगुलर है क्या या प्लूरल है। सिंगुलर सब्जेक्ट है तो वाज, प्लूरल है तो वेयर। लेकिन फिर एक बार फिर बता रहे हैं आपको, आई अगर होगा तो आई प्लूरल नंबर का सब्जेक्ट होता है, उसके बावजूद आपको आई के साथ वाज का ही प्रयोग करना है प्रेजेंट Continuous Tense में। फ्रेंड्स आप प्रैक्टिस ज़्यादा करिए, प्रैक्टिस करने से ही आपको सेंटेंस बनाना आएगा और सेंटेंस आप सरलता से बना सकते हो। जब तक आपकी प्रैक्टिस नहीं होगी तब तक आपको पहचान और स्ट्रक्चर चाहे जितने पता हो, चाहे जितना जानकारी हो स्ट्रक्चर के बारे में, लेकिन जब तक आपकी प्रैक्टिस नहीं होगी आप सेंटेंस नहीं बना पाओगे, ठीक। तो इसी तरीके से मैं, मैं प्रैक्टिस करने के लिए मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। Thank you so much.